autismawareness series में आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे ना, एक तो इतने लंबे गैप के बाद हम फिर से हाजिर हो रहे हैं। बीच में फेस्टिवल था, कुछ समय का अभाव था, तो 15-20 दिन के बाद हम वीडियो बना रहे हैं। इतने दिनों में बहुत सारे सवाल हमारे पास आए, कमेंट्स हमारे पास आए, उन सबको लेके हम ये वीडियो बना रहे हैं। आप लोग वीडियो ध्यान से देखिएगा। ऑटिज्म का नाम जब आता है ना तो इसमें मल्टीपल ओपिनियन, जितने डॉक्टर के पास आप गए उतने ओपिनियन, जितने वीडियो आपने देखे उतने ओपिनियन। तो ये एक क्या होता है ना कि एक खिचड़ी सा हो जाता है कि सही कौन कह रहा है समझ नहीं आता। मैक्सिमम पेरेंट्स का आ, ये भी कहना होता है कि हमको क्या पता, हमको तो प्रॉब्लम लगती है और जो लगता है कि ये डॉक्टर इसको ठीक कर सकता है तो हम लोग उसके पास लेके जाते हैं। लेकिन फिर उनका काम है कि सही सजेशन देना, सही बताना, लेकिन वो बस अपने चक्कर में क्या करते हैं कि नहीं हम ठीक कर देंगे, हमारे यहाँ रहिए, और फिर क्या होता है कि इसी में धीरे धीरे समय चला जाता है। कई वीडियो में हमने ये बातें बताई हैं, तो हर वीडियो में सेम बात को रिपीट करने की ज़रूरत है नहीं। आज के वीडियो में हम लोग इसी पे क्लियरली डिस्कस करने वाले हैं कि मतलब बच्चे के लिए क्या ज़रूरी है और कैसे उसका थेरेपी शुरू करना चाहिए। देखिए, हम कहते हैं कि एक ही बात को 50 लोगों का अगर मत लिया जाए एक बात पे तो 50 लोगों का भिन्न भिन्न मत हो सकता है, उनका अपना अपना ओपिनियन हो सकता है। लेकिन ओपिनियन एक अलग बात है, फैक्ट तो अलग चीज़ है। तो फैक्ट से भाग तो नहीं सकते हैं, उस पे अपना ओपिनियन, सबका अपना अपना मत है, तो मत का मतांतर होते जाता है। इसमें भी जब मेडिकल फील्ड में आप आते हैं तो अलग अलग एक्सपर्ट्स आपको मिलेंगे। जैसे आप एक न्यूरो डेवलपमेंटल पेडियाट्रिशियन के पास जाते हैं, उनकी क्वालिफिकेशन अलग है, उसके हिसाब से वो प्रोसेस कर रहे हैं, उनका अपना एक्सपीरियंस है, उसके साथ वो काम कर रहे हैं। आप पीडियाट्रिक न्यूरोलॉजिस्ट, न्यूरो पेडियाट्रिशियन जिनको बोलते हैं, उनके पास जाते हैं। एक न्यूरो डेवलपमेंटल पेडियाट्रिशियन होता है, एक न्यूरो पेडियाट्रिशियन होता है जो कि स्पेशलाइज्ड न्यूरोलॉजी, पीडियाट्रिक न्यूरोलॉजी में पढ़ाई किया, उनका अपना एक्सपीरियंस, अपना उनकी क्वालिफिकेशन, उसके अकॉर्डिंग वो प्रोसीड कर रहे हैं। चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट अलग तरह से प्रोसीड करना है। रिहेबिलिटेशन के एक्सपर्ट जो होते हैं वो कंजर्वेटिव अप्रोचेज में प्रोसीड कर रहे हैं। तो सभी लोग जो ये हैं, जो कि ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट हो गए, पीडियाट्रिक फिजियोथेरेपिस्ट हो गए, स्पीच थेरेपिस्ट हो गया, या फिर जो भी स्पेशल एजुकेटर वगैरह, सबका रोल थोड़ा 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 डिफर करता है।
लेकिन बात करें ऑटिज्म की तो ऑटिज्म कोई बीमारी नहीं है, हम बार बार ये बात कहते हैं। तो बीमारी नहीं है तो एग्जैक्ट इसका कॉज नहीं पता कि कैसे हुआ है। एग्जैक्ट कॉज जिस चीज़ का नहीं पता, एग्जैक्ट ट्रीटमेंट क्या होगा ये नहीं समझ आएगा। तो ये बात को आप अच्छे तरीके से समझिए। अब जब ये एग्जैक्ट कॉज नहीं है तो एग्जैक्ट ट्रीटमेंट नहीं है, तो अगर पता होता कि यहाँ गैंग्रीन है, चलो सर्जरी कर दिया, घाव है उसको चीर के और उसमें जो उसका मलहम पट्टी करना है कर दिया, कोई पैथोलॉजिकल डिजीज है तो उसके लिए दवा दे दिया, इंजेक्शन दे दिया। लेकिन नहीं, यहाँ तो बस कुछ पॉसिबल रीजंस दिख रहे हैं कि इसकी वजह से हो सकता है, इसकी वजह से, जो संभावित कारण होते हैं। तो इनके केस में, इस केस में हम लोग सिम्प्टोमेटिक मैनेजमेंट करते हैं, सिम्टम्स के हिसाब से मैनेजमेंट। अब हम बार बार ये कहते हैं कि बच्चे की थेरेपी जो आप लोग कराते हैं, अभी आज संडे का दिन है, दस पंद्रह बीस दिन के गैप के बाद से फिर से काम करना शुरू किए। आज चार पांच लोगों का कंसल्टेशन हुआ, ज़्यादा बुकिंग हमने ली नहीं थी। उसमें से एक किसी का कहना था कि हाँ कोई फॉरेन कंट्री में हम लोग रहते हैं, वहाँ से कोई थी बच्चे की मदर, तो बता रही हैं कि मतलब सात साल का बच्चा हो गया है, दो ढाई साल की एज में समझ में आया कि प्रॉब्लम है। इन चार पाँच सालों में मल्टीपल थेरेपी आजमाया, यहाँ गए वहाँ गए, ऑनलाइन गए ऑफलाइन गए, लेकिन आज तक बच्चे की प्रॉब्लम जस की तस है। मतलब ये है कि हमने कभी समझना नहीं चाहा। वो कह रहे हैं कि हमको तो कुछ पता ही नहीं था, डॉक्टर ने जो बोला वो हमने किया, लेकिन हमने कब समझना चाहा कि हमारे बच्चे को क्या प्रॉब्लम है, हमारा क्या रोल हो सकता है। हम तो बार बार इसी पे कहते हैं कि आप आप ध्यान दीजिए, और हर बार यही बात हम इसलिए समझाते हैं कि आप जागिए, आप अवेयर होइए, आपको समझ नहीं आएगा तो आपके बच्चे को ठीक नहीं कर पाएंगे। तो आपको अपने बच्चे को ठीक करने के लिए ऐसा अपने आप को फुल्ली प्रिपेयर्ड करना होगा। आप बैल की तरह मेहनत करते हैं जो कि निरर्थक होता है, यूजलेस होता है, क्योंकि आपको पता ही नहीं कि करना क्या है। बच्चे में रेस्टलेसनेस है, हाइपर रहता है, भागता दौड़ता है, आप जंप कराए जा रहे हैं। कॉन्सेप्ट कोई क्या दे रहा है कि आप उसे जंप कराएंगे थकेगा तो बैठेगा, नहीं, वो गड़बड़ है। उसके अलावा फिर क्या करते हैं कि आप बिना मतलब के कोई डाइट फॉलो करना शुरू कर देते हैं। बच्चे की नीड वो नहीं है, बच्चे के हिसाब से बच्चे की नीड जो है उसमें थेरेपी में ध्यान देंगे तो बच्चे में इंप्रूवमेंट होनी शुरू होगी। जैसे हम सेंसरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर की बात करते हैं, एक ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर की बात करें तो नाम से बुला रहे हैं, बच्चा ध्यान नहीं दे रहा है, राइम्स वगैरह सुन रहा तो दौड़ के आ जा रहा, तो मतलब सुनने की प्रॉब्लम नहीं है, अपने मतलब की चीज़ें सुनना चाहता है, वो प्रोसेस करना चाहता है। और सेंसरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर एक ऐसा टर्म है, ऐसा कंडीशन है बच्चों के केस में, इसको मोस्टली लोग इग्नोर कर जाते हैं।
और वो बता रही थी कि जैसे सात साल का उनका बच्चा हो गया, प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से सारी ही प्रॉब्लम उसमें है। कह रही हैं कि इतने साढ़े तीन चार साल पाँच साल से थेरेपी चल रही है और बच्चे में कुछ भी उस तरह का इम्प्रूवमेंट नहीं दिखा। वीडियो आपका हमने देखा, कहीं से वीडियो आया, उसमें से जॉइंट कंप्रेशन का वीडियो देखा, जब से काम करना शुरू किया तो बच्चे में थोड़ी बहुत समझदारी, अंडरस्टैंडिंग, बॉडी अवेयरनेस वगैरह डेवलप होना शुरू हुआ। तो यही बातें हम समझाते हैं कि बच्चे की नीड जो है ना, उसके अकॉर्डिंग उसको पहले डायग्नोसिस किया जाएगा, फिर उसके बाद स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर्स क्या हैं। हम हमेशा बताते हैं कि रिहेबिलिटेशन का मतलब होता है पुनर्वास। पुनर्वास मतलब होता है फिर से बसाना, एक जगह से कोई उजड़ गया वापस उस पर लेके आना। ये बच्चे नॉर्मल ट्रैक पे जा रहे थे, किसी कारण से ये क्या हुआ कि ट्रैक छोड़ दिए, ट्रैक छोड़ दिए तो फिर से उसी ट्रैक पे वापस लेके आना है। उसी ट्रैक पे वापस ले आने को ही पुनर्वास बोलते हैं। तो हम लोग ये बच्चों का न्यूरो डेवलपमेंट कर रहे हैं, इनका इनका न्यूरो न्यूरोलॉजिकल फंक्शन जो होता है, न्यूरो डेवलपमेंटल फंक्शन है, उसको रिस्टोर कर रहे हैं, री एजुकेट कर रहे हैं, आपको एजुकेट कर रहे हैं। ऐसे होता है रिहेबिलिटेशन। रिहेबिलिटेशन में हमेशा दो तरह के गोल सेट किए जाते हैं, शॉर्ट टर्म गोल पहला और दूसरा लॉन्ग टर्म गोल। तो शॉर्ट टर्म गोल में क्या होता है कि जैसे बच्चे के मल्टीपल सेंसरी इश्यूज हैं, उनको रिजॉल्व करेंगे तभी बच्चे में स्थिरता आएगी, स्थिर नहीं होगा भागते रहेगा, प्रॉब्लम बढ़ेगी, कम नहीं होगी। बाद में वही सेंसरी इश्यूज जो होते हैं वो परसिस्ट करते जाते हैं और बाद में जाके वो बिहेवियरल इश्यूज में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो इस बात को ध्यान में रखना है कि पहले किस पे काम करना। पहले आप स्पीच थेरेपी के चक्कर में पड़ जाते हैं, मैक्सिमम लोग इतना समझाने के बाद भी स्पीच थेरेपी के चक्कर में पड़ते हैं। पहले आप क्या करते हैं कि पढ़ लिख जाए, आपको लगता है कि पढ़ लिख जाएगा, कुछ बोल लेगा तो ठीक हो गया। अरे समझ नहीं रहा, जो समझ नहीं रहा। अच्छा एक बात समझिए, हम नाम से बुला रहे हैं, वो अपने नाम को लेके अवेयर ही नहीं है, उस पर ही रिस्पॉन्स उसका नहीं है। और रटा के हमने बुला दिया, खाना दे दो, पानी दे दो, बैठा दो, दौड़ा दो, चला दो, ये रटाते जाते हैं, रटाते जाते हैं। तो एक तो नाम पे रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, तो जब हमसे रिस्पॉन्स नहीं कर रहा तो बाहर में जाएगा, उसके एज ग्रुप के बच्चे उसको बुलाएंगे कि फलाना ए बी सी डी जो भी है, तुम इधर आओ, आओ खेलते हैं। अब वो नाम पे रिस्पॉन्स ही नहीं कर रहा, उसको पता ही नहीं कि उसका नाम ये है, तो प्रॉपर रिस्पॉन्ड नहीं करेगा। रिस्पॉन्ड नहीं करेगा तो उन लोगों को लगेगा कि ये मतलब इंटरेस्टेड नहीं है, तो बच्चे छोड़ देंगे। सोशियो इमोशनल स्किल्स नहीं डेवलप होगा, सोशल कम्युनिकेशन डिसऑर्डर डेवलप होगा। जब नाम को ही प्रोसेस नहीं कर रहा और सारी बातों को प्रोसेस नहीं करेगा, लर्निंग का प्रोसेस नहीं शुरू होगा, तो सीखेगा नहीं। और जब तक सीखेगा नहीं तो नए नए चीज़ों को कैसे प्रोसेस कर पाएगा, कैसे उसका एक्सपोजर बढ़ेगा, कैसे वो नए नए वर्ड सीखेगा, कैसे ये सारी चीज़ें। तो आप बात को समझ रहे हैं। तो बच्चे की नीड बेस्ड थेरेपी होनी चाहिए, जो उसकी नीड है।
बच्चे में सेंसरी इंटीग्रेशन डिफिकल्टी है, जिसको सेंसरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर हम बोल रहे हैं, तो सेंसरी इंटीग्रेशन थेरेपी चलेगी ना, उसके जगह आप behaviour therapy, speech therapy, occupational therapy में बुफे सिस्टम कि क्लिनिक में जितना सामान रखा है सारा पे दौड़ा कुदा देना है, सारा यूज कर लेना है। हमारा नेचर नहीं ऐसा होता है कि डेटॉल की शीशी फूटे तो हाथ काट लेते हैं, थोड़ा सा लगा लें। तो वैसा ही कई बार ये करते हैं कि हम थेरेपी सेंटर में जाते हैं, जितने जितना सामान मिले सबको लेके कर। तो आप एक दूसरे से कंपैरिजन करना, बच्चे को आप कंपेयर करना छोड़िए, आपके बच्चे के लिए क्या नीड है उस पर काम कीजिए। बहुत सारे लोग हमारे पास डिमांड लेके आते हैं कि हमारे बच्चे को बिहेवियर थेरेपी कराना है, तो हम कह देते हैं कि हमारे यहाँ नहीं होता है। मतलब हमारे मैनेजमेंट में ही जब बात करेंगे तो कहते हैं कि नहीं होता है। तो आ, आपका लिखा तो है सारा कुछ कि ये आपके यहाँ होता है, तो होता है, लेकिन बच्चे को प्रॉपर एसेस करके नीड के अकॉर्डिंग आप डिमांड करते हैं, आप कितने बड़े वीआईपी हैं उसके हिसाब से नहीं होता। सैकड़ों डॉक्टर्स हमारे साथ जुड़े, वो डॉक्टर्स हैं, वो चाहते तो कह देते कि ये चीज़ होगा। बहुत सारे लोग कहे भी, कुछ ओवर स्मार्ट बने, उनको लगा कि सारा कुछ वो जानते हैं, तो फिर उनको नहीं रखा जाता है, उनको मना कर दिया जाता है कि भाई आपको यहीं और देख लीजिए। तो जब आप हमारे साथ जुड़ते हैं तो जिस दिन से आप जुड़ते हैं ना, आपका बच्चा हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हम ये बार बार कहते हैं, और हम कहते ही नहीं हैं, हम रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं। इसलिए आपको सिखाते हैं कि आप इंडिपेंडेंट बनिए, तभी आप अपने बच्चे को मैनेज कर पाएंगे, ठीक कर पाएंगे। नहीं तो क्या होता है कि आप जैसे वोट देते हैं तो वोट देते हैं, मान लीजिए कि आपका रिश्तेदार कोई सांसद हो गया, मंत्री बन गया, तो क्या करेगा, आपके घर में ले आकर राशन पानी थोड़ी भर देगा। उसके लिए तो आपको घर की अर्थव्यवस्था चेंज करने के लिए आपको खुद कमाना पड़ेगा, आपको नौकरी करना होगा, आपको व्यवसाय करना होगा, कुछ ना कुछ अपना करना होगा। आप सरकार किसकी है इस भरोसे नहीं रह सकते हैं। इसी तरह से डॉक्टर कौन है, कितना बड़ा डॉक्टर आपने पकड़ा, उसके भरोसे बच्चा ठीक नहीं होगा। आपको खुद से समझना होगा कि आपके बच्चे की प्रॉब्लम क्या है और इसके लिए स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर क्या है। ये जिस दिन से आप समझना शुरू कर दिया, आपका बच्चा ठीक होना शुरू हो गया। और हम बार बार कहते हैं कि बच्चे की नीड बेस्ड थेरेपी होगी तो पहले महीने से बच्चे में इंप्रूवमेंट होगी। डिमांड बेस्ड थेरेपी होगी, साल, दो साल, पाँच साल, छः साल में भी ठीक नहीं होगा। आज एक और किसी का मैंने सेशन लिया तो वो कह रही थी, वो कंसल्टेशन जो हुआ, वो कह रही थी कि हमको लगा तो हम होम्योपैथिक डॉक्टर के पास लेके गए, उन्होंने क्या बोला कि कोई थेरेपी कराने की ज़रूरत नहीं है, एक डेढ़ साल में हमारी दवा से ही ये ठीक हो जाएगा। तो हमने कहा कि उन्होंने एक डेढ़ साल बोला, आप कहती हैं कि दो साल दिया, दो साल छोड़िए तीन साल दिया, आप गारंटी लीजिए कि ठीक हो जाएगा।
और नहीं गारंटी लीजिए, नहीं ले सकते तो कम से कम सही सजेशन दीजिए। सारे डॉक्टर्स लोग जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स हमारे साथ भी जुड़े हैं, आप वीडियो देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आपका कोई मरीज आता है तो आप अपनी जो व्यवस्था है, अपना जो मेडिकल नॉर्म्स जो कहता है, जो ऑनेस्टली जो काम आप कर रहे हैं वो सब बिल्कुल करें, लेकिन पेशेंट को कुछ एक्स्ट्रा ज़रूरत हो उसके अकॉर्डिंग उसको रिकमेंड ज़रूर करें, सजेस्ट ज़रूर करें। जैसा शुरू में हमने इंट्रो दिया कि सारे लोग अपने अपने हिसाब से काम करते हैं, सबका अपना तरीका है, बिल्कुल है। देखिए ऑटिस्टिक बच्चे जो होते हैं ये डिजीज नहीं है, डिसऑर्डर है हमने कहा, और ये स्पेशली कुछ ना कुछ ये एबल्ड हैं, ये इनमें कुछ ना कुछ यूनिक एबिलिटीज हैं, उनको फाइंड आउट करना है और इनको मेन स्ट्रीम से जोड़ने के लिए क्या है ना कि सिर्फ एक थेरेपिस्ट, एक डॉक्टर के भरोसे नहीं हो सकता। कोई पूरा कहता है कि हम ही पूरी तरह से ठीक कर देंगे, हम कभी नहीं कहेंगे सिर्फ हम ही कर देंगे। हम कहते हैं कि आप पेरेंट्स हैं तो आपका रोल सबसे इंपॉर्टेंट है। अब ये नहीं कि अब आप जोश में आके आज से ही अपने मनमानी कुछ शुरू कर दें, ऐसा नहीं करना। जो बच्चे की सही थेरेपी है उसके अकॉर्डिंग वो जब आप करते हैं तो, तो फिर ये एक सही स्टेप है। आपके रिलेटिव्स भी आपको सपोर्ट करें, आपके सोसाइटी वाले आपको सपोर्ट करें, आपके पड़ोसी आपको सपोर्ट करें, आपके फैमिली मेम्बर्स आपको सपोर्ट करें। उसके बाद किसी फिजिशियन की Need है, किसी न्यूरो डेवलपमेंटल पीडियाट्रिशियन की Need है, किसी थेरेपिस्ट की Need है, किसी साइकोलॉजिस्ट की Need है, ये ओवरऑल सारे लोग मिल के ही बच्चे को मेन स्ट्रीम से जोड़ सकते हैं, एक आदमी नहीं जोड़ सकता। इसलिए कहते हैं कि जागरूक बनिए, सजग बनिए, beware, be positive. Autism is curable with terms and conditions. हम बार बार क्यों कहते हैं टर्म्स एंड कंडीशंस में ये है कि आप यूट्यूब थेरेपी कर रहे हैं या बच्चे की जो Need है उसके अकॉर्डिंग कर रहे हैं, या आपकी सहेली जो है उसके बच्चे को हुआ है तो जो थेरेपी वो कर रही है वही आप भी दोहरा दे रहे हैं। तो इन सब बातों को समझना होगा। Need बेस्ड थेरेपी कीजिएगा, बच्चा आपका ठीक होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको सारी बातें समझ में आ गई, जिस पर्पज़ से हमने वीडियो बनाया, अवेयरनेस के पर्पज़ से बनाया, और ये मैसेज आप तक पहुंचेगा। अब इन्हीं सब बातों के साथ इस टॉपिक को क्लोज करेंगे और मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक में। अब तो फिर से छुट्टी, दीपावली हमारे यहाँ बीत गया, छठ हमारे यहाँ बीत गया, अब फिर से हम काम शुरू कर दिए, तो अब लगातार होली तक ऐसे ही काम होगा। जो लोग भी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, अपने बच्चे को खुद से घर पे रह के मैनेज करना चाहते हैं, उसको इम्प्रूव करना चाहते हैं, मेन स्ट्रीम से जुड़ना चाहते हैं, मैनेजमेंट का नंबर दिया है, कॉल मैसेज जैसे भी उनसे बात हो आप कर लीजिए और कंसल्टेशन का अपॉइंटमेंट आप बुक कर लीजिए और उसके बाद आपके बच्चे का कंसल्टेशन होगा, आगे का प्रोसीजर बताया जाता है, उसके अकॉर्डिंग प्रोसीड करेंगे। आपके बच्चे में पहले महीने से गारंटीड इंप्रूवमेंट होगी, इसमें कोई डाउट नहीं। धन्यवाद।